महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ देवशयनी एकादशी के बारे में कि इस साल यानी कि 2023 में देवशयनी एकादशी किस दिन हम मनाएंगे, देवशयनी एकादशी का व्रत किस दिन धारण करना है। और शास्त्रों में कहा गया है कि देवशयनी एकादशी जो साल की विशेष एकादशियाँ आती हैं उसमें से एक मानी जाती है। आज के दिन से भगवान विष्णु योग निद्रा में चले जाते हैं, यानी कि आप सभी ने बहुत सारी फोटो तस्वीर में देखा होगा कि भगवान विष्णु योग निद्रा में जो है कि क्षीर सागर में लेटे रहते हैं, सोए रहते हैं। तो उस सोए हुए अवधि को चार महीने हो जाते हैं, यानी कि चार महीने बाद जो कार्तिक मास में देवोत्थानी एकादशी आती है उस समय हम भगवान विष्णु को जगाते हैं और उस एकादशी को हम देवोत्थानी एकादशी मनाते हैं। और इस एकादशी को देव योग निद्रा में सोने चले जाते हैं। तो वो एक ये एकादशी पे हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, देखिए कहा गया है कि भगवान विष्णु जब योग निद्रा में सोते हैं तो उस दौरान हमें कोई भी शुभ मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए, जैसे शादी विवाह, मुंडन, जयमाल, ये जो भी बड़े सारे कर्म होते हैं, शुभ कर्म, उन्हें नहीं करना चाहिए। क्योंकि आप जानते हैं कि जब भगवान विष्णु प्रजा के पालक हैं, पूरी प्रजा के मालिक हैं, और ऐसे में घर के मालिक के नहीं होते हुए जैसे कोई शुभ कर्म आप नहीं कर सकते, वैसे ही प्रजा पालक के नहीं होते हुए आप कोई कर्म, शुभ कर्म नहीं कर सकते हैं। तो भगवान विष्णु योग निद्रा में सोएंगे तो कैसे हम अपने घर में उनकी पूजा करके उन्हें उन्हें लिटाएंगे, सुलाएंगे, कौन सा मंत्र है सब जानेंगे। और साथ साथ दोस्तों, ये जो विशेष एकादशी है इसका व्रत धारण करना चाहते हैं तो कौन कौन से नियम आपको लेने हैं। तो दोस्तों चलिए अब वीडियो में आगे सारी बातें जान लेते हैं एक एक करके। और वीडियो अच्छी लग जाती है आपको तो उसे लाइक ज़रूर करिए और चैनल को भी साथ साथ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों देखिए, भगवान विष्णु योग निद्रा में सोते कब हैं तो देवशयनी एकादशी पे। अब देवशयनी एकादशी इस बार कब पड़ रही है तो देवशयनी एकादशी इस बार 29 यानी कि 29 जून को पड़ रही है। 29 जून को हम भगवान विष्णु को सुलाएंगे, एक प्रतीकात्मक रूप में हम सुलाते हैं। वैसे तो प्रभु आप जानते हैं, प्रभु के नेत्र बंद हो ही नहीं सकते, उनके नेत्र बंद होते ही प्रलय आ जाता है, लेकिन वो एक माया है उनकी। तो ऐसे आपने सुना भी होगा कि योग माया में चले जाते हैं, योग निद्रा में चले जाते हैं। तो चलिए वो तो ठीक है, लेकिन हम जो मानव रूप में जो कर सकते हैं वो क्या करेंगे। सबसे पहले कि एक दिन पहले से आपको एकादशी के संपूर्ण नियम का पालन करना चाहिए। देखिए, साल की कुछ विशेष एकादशियाँ होती हैं जिसमें देवशयनी, देवोत्थानी, निर्जला एकादशी, तो ये सारी एकादशियाँ बहुत विशेष होती हैं। तो आपको एक दिन पहले से शाम के समय यानी कि दसवीं तिथि में, तो तारीख से बताऊं तो 28 तारीख को आपको चावल इत्यादि शाम को नहीं खाना है।
और उस दिन ब्रह्मचर्य का भी पालन करना है, व्रत रहते हैं तो भी, नहीं रहते हैं तो भी। तो ये सारे नियम आपको पालन करना है। साथ साथ भगवान विष्णु के लिए तुलसी पत्र एक दिन पूर्व आप तोड़ करके रख लीजिए। एकादशी में तुलसी माता को स्पर्श भी नहीं किया जाता है, उन्हें किसी भी तरह से छेड़छाड़ नहीं किया जाता है, जल भी नहीं चढ़ाया जाता है। तो एक दिन पहले से तुलसी पत्र तोड़कर आप पहले से रख लीजिए। क्यों? क्योंकि भगवान विष्णु को भोग प्रसाद जो भी चढ़ाते हैं सब में तुलसी पत्र चाहिए, तो वो तोड़कर आपको पहले रख लेना है। अब बहुत लोगों की तुलसी सूख गई होंगी तो दिक्कत में ना पड़े, तुलसी की सूखी हुई लकड़ी भी भोग प्रसाद में लगाई जा सकती है, चढ़ाई जा सकती है। ये बात आपकी स्पष्ट हो गई। अब क्या करना है आपको, तो देखिए आप सुबह सवेरे जगेंगे, सुबह सवेरे जग करके और भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा आराधना करेंगे। पूजा आराधना कैसी पूजा आराधना, चलिए एक बार हम देख लेते हैं कि देवशयनी एकादशी प्रारंभ कब हो रही है। तो देखिए देवशयनी एकादशी प्रारंभ हो रही है 29 जून 2023 को सुबह सुबह तीन बजकर अट्ठारह मिनट पर और अगले दिन 30 जून 2023 को प्रातः दो बजकर के बयालीस मिनट पर समापन होगा। तो ऐसे में 29 तारीख को देवशयनी एकादशी का व्रत धारण किया जाएगा और 30 तारीख को इस एकादशी का समापन हो जाएगा। तो 29 को आप लोग बिना किसी शक संशय के ये व्रत धारण करिएगा। 29 को गुरुवार है और जब एकादशी तिथि गुरुवार को पड़ती है तो बहुत श्रेष्ठ इसका परिणाम होता है, तो वो और अधिक विशेष हो जाती है। चलिए दोस्तों, अब बताती हूँ कि एकादशी पे आपको करना क्या है। देखिए, एकादशी तिथि पे आपको भगवान विष्णु की जो भी फोटो मूर्ति है, वैसे तो देखिए आज के दिन भगवान के विग्रह की पूजा की जाती है। विग्रह की यानी कि सोने सोने चांदी पीतल तांबा जो भी जिस धातु के भगवान विष्णु हैं तो उनकी पूजा दूध दही घी शक्कर से यानी पंचामृत से उनको स्नान कराया जाता है, सुगंधित इत्र लगाया जाता है, वस्त्र पहनाया जाता है और उनका चंदन से श्रृंगार किया जाता है। इस बा इसके बाद बहुत सारे लोग जो है भगवान विष्णु को अपने घर के मंदिर में लिटा कर रख देते हैं। लिटा कर रखने का ये मंत्र है, सुप सुप्ते त्वयि जगन्नाथम जमत सुप्तम भवेदिदम विबुद्धे त्वयि बुद्धम च जगत सर्वम चराचरम। ये है भगवान विष्णु को सुलाने का मंत्र। आप इस मंत्र से भगवान विष्णु को सुला सकते हैं या फिर नहीं मंत्र बोलना चाहते, कोई भी आवश्यकता नहीं है मंत्र बोलने की, बस भावना से आप भगवान को लिटा दीजिए और लेटे लेटे इन चार चारों मास यानी जो चातुर्मास बोले जाते हैं उन चारों मासों में भगवान विष्णु की पूजा की जाएगी। वैसे तो इस बार चार नहीं पाँच मास तक भगवान विष्णु की लेटे लेटे पूजा होगी, क्योंकि देखिए चातुर्मास जो है वो चार मास का होता है, एक मास जो है पुरुषोत्तम मास बढ़ गया है, तो पाँच महीने का लगभग चातुर्मास हमारा हो गया है। तो ये चार महीने लिटा करके भगवान विष्णु की पूजा होती है। लेकिन बहुत स्थानों पे बहुत भक्त ऐसा नहीं कर पाते हैं, तो जिस भांति आप पूजन करते हैं बस उस भांति आप भगवान विष्णु को लिटाए नहीं।
आप उस भांति उनकी पूजा आराधना करें। और दूसरी चीज़ है कि यदि फोटो से पूजा करना चाहते हैं तो आप इस मंत्र को तीन बार बोल करके ध्यान करें कि भगवान विष्णु को योग निद्रा आ, मतलब भगवान विष्णु पाताल लोक में योग निद्रा में आ, शामिल हो गए हैं, आ, समाहित हो गए हैं, ऐसा सोच करके आप भगवान विष्णु की पूजा करें, आरती करें। उसके बाद आपका व्रत जो है, व्रत में सामान्यतः आप जानते हैं क्या खाना पीना है। एकादशी व्रत में जो है कि फल, जल, दूध सब कुछ ले सकते हैं, नमक नहीं लिया जा सकता है। लेकिन किसी तरह की दिक्कत है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है, ब्लड प्रेशर वगैरह है, तो व्रत वाला जो सेधा नमक बोला जाता है वो आप ले सकते हैं। बाकी एकादशी तिथि में अनाज का सेवन नहीं किया जाता है, तो एकादशी पे अनाज कतई नहीं खाना है। किसी भी देवी देवता को अनाज का भोग आपको नहीं लगाना है। फल का और दूध से बनी मिठाइयों का भोग लगाइए, मेवे का भोग लगाइए, मिश्री का भोग लगाइए, लेकिन आज अनाज का भोग नहीं लगाया जाता है। जो लोग शिवलिंग पे दैनिक पूजा करते हैं, अक्षत वगैरह चढ़ाते हैं, वो भी एकादशी पे अक्षत नहीं चढ़ाएंगे। सब मिलाकर समझ लीजिए, किसी भी देवी देवता को आज अन्न भोग नहीं लगाया जाता है, क्योंकि सबका व्रत होता है। वहीं पे माँ तुलसी को शाम को आप दीप घी का जरूर प्रज्वलित करें, लेकिन दिन के समय ना उन्हें भोग लगाएं, ना उन्हें जल चढ़ाएं। ये सब काम आपको कर लेना है। साथ साथ एक चीज़ और करना है दोस्तों कि एकादशी तिथि में कुछ विशेष चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। देखिए, एकादशी विशेष एकादशियों का मैंने बताया तो बहुत विशेष एकादशी है। एक चीज़ का और ध्यान देना है कि आज के दिन सुहागिन महिलाएं, गुरुवार है तो ये नियम और भी कड़ा हो जाता है, बाल आपको नहीं धोना है, साथ साथ ब्रह्मचर्य का पालन करना है। ये सारे नियम आपको ज़रूर पालन करना है। ध्यान रहे, फ़ोन वगैरह पे किसी की शिकायत, निंदा, इस तरह की चीज़ों से बचना है, क्योंकि इस तरह की चीज़ें करने से हमारा व्रत भंग होता है। और व्रत नहीं है तो भी आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ होती है कर्म। कुछ लोग पूरे जीवन पूजा करते हैं, लेकिन उस पूजा का पुण्य फल उन्हें प्राप्त नहीं हो पाता है, क्योंकि जब पाप पुण्य के पलड़े में तला जाता है, देखा जाता है, तोला जाता है इस चीज़ को, तो उनके जो है पुण्य कर्म से ज़्यादा और बेकार कर्म ज़्यादा होते हैं। जैसे कि किसी की निंदा करना, किसी को तकलीफ पहुंचाना। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को अपने आ, मतलब हाथों से मार पीट के ही कष्ट पहुंचाएं। किसी को मनसा वाचा कर्मणा, तीन प्रकार के दोष होते हैं, तो वचन से भी किसी को बुरा बोल देना, किसी की निंदा करना, ये भी पाप की श्रेणी में आता है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। और दोस्तों, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर मुझे फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं, और कुंडली दिखाने के लिए आप इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। और एक चीज़ और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगती है तो आप एक लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक बहुत मोटिवेट करते हैं, प्रेरणा देते हैं कि नहीं बातें आपको बहुत पसंद आ रही हैं। एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, जिन उपायों से आपको फ़ायदा हो रहा है आप लिख करके भेजते हैं, तो एक काम आप लोग और किया करें कि आप लोग वो उपाय भी लिख दीजिए कि कौन सा उपाय किया, या फिर वीडियो की लिंक है तो वो भी साथ साथ शेयर करिए, क्योंकि उसके बाद लोग जो है बहुत पूछने लगते हैं कि कौन सा उपाय किया दीदी, लिंक शेयर करिए, क्योंकि मुझे मुझे तो पता भी नहीं होता है, क्योंकि उपाय का नाम आप लोग लिखते नहीं हैं। और जैसा कि आप देखते हैं, मैं हर त्यौहार, व्रत, हर एक जो भी शुभ समय होता है मैं बताती ही कुछ ना कुछ आपको रहती हूँ, तो आप लोग प्लीज़ उसका लिंक शेयर करिए, तो जो लोग जिज्ञासु हैं उसको कर पाएंगे। तो ये काम भी आप लोग साथ साथ कर दिया करें। देवशयनी एकादशी का पारण शुभ समय क्या है दोस्तों, तो एक बजकर अड़तालीस मिनट पर दोपहर को। इस बार थोड़ा सा लेट है, आपको प्रतीक्षा ज़्यादा करना पड़ेगा। तो एक बजकर अड़तालीस मिनट पर देवशयनी एकादशी का पारण होगा। किस दिन, तो तीस तारीख को शाम को चार बजकर छत्तीस मिनट तक आपको इस व्रत का पारण कर लेना है। तो ध्यान रखिए खान पान में, पारण में भी और इस तरह भी आपको ध्यान रखना है। सरसों के तेल के बने हुए भोजन से पारण नहीं किया जाता है, लहसुन प्याज युक्त भोजन से पारण नहीं किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखें आप और इस तरह से करके आप एकादशी का व्रत पूर्ण कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब मिलती हूँ किसी और वीडियो में। धन्यवाद।